दोस्तो क्या आप जानते हैं कि ट्रेडिश्णल योगासना competition में माक्स किस आधार पर दिये जाते हैं तो दोस्तो dzisiaj के इस वीडियो में हम ट्रेडिश्णल योगासना competition के grading system के बारे में जानने के गुश्जिश्र करेंगे इस competition को योगाशना के मूल्च सिद्धान्त के उपर जज किया जाता है और जो है स्थीरंग, सुखंग, आसना हर आसन को एक से दस के बीच में अंक दिये जाते हैं हर आसन को इन कसोटियों पे परखा जाता है नमबर एक alignment नमबर दो stability ट्रेडिशनल योगाशना competition में हर आसन को 15 सिकन तक hold करके रखना रहता है इस दोरां जजजेस ये देखते हैं कि participant के body में कोई movement या कमपन तो नहीं है ये भी देखा जाता है कि जो आसन प्रस्तुत किया है वो पूर्ण किया गया है कि नहीं जजेस ये भी देखते हैं कि आपका श्वास लैबद तरीके से हो रहा है कि नहीं क्योंकि धीमा और लैबद श्वास आप सुकम सिती में हैं ये बताता है स्मूट ट्रांजिशन्स ये देखा जाता है कि आप आसन लगाते वक्त किस आसानी से और किस लैबद तरीके से आसन में जा रहे हो जज़े इसको प्रभाईद करने के लिए ज़्याद दर्पतिबागी ये प्रयास करते हैं कि आसन में जिस सिक्वेंस में अंदर गए उसी सिक्वेंस से आसन से बाहर आए अब जानते हैं कि आपके मार्क्स कहां पे कट बढ़ी संदर तरीके से दौनोई हाथ के उपर बॉड़ी का पूरा वेड डालने का प्रयास थोड़ा सा बैलेंस मुझे लगता है कि यहां बिगड़ा लॉस ओप बैलेंस जहां पी आप देख सकते है कि गुजरात की पुजा पटेल और महाराश्ण की पुर्वा किनारे राजवत आशन लगाने की कोशिश कर रहे हैं इसमें पूजा पटेले पहले ही अटेंप में ये आसन कम्प्लीट किया है, जबकि पूर्वा गिनारे इस आसन को करते हुए काफी दिक्कत में हैं. Error in Alignment हर आसन में आपके बॉड़ी के अंग एक विशेष्ट कोंड में रहने चाहिए, अगर आप वो मिस कर रहे हैं, तो आपके मार्क्स कट हो सकते हैं. हर आसन आप शांत दिमाग और चहरे पर मुस्कान के साथ करें, ऐसे अपक्षा रहती हैं. इससे आपकी योगासना के प्रतीव कटी बद्दता और समझ प्रस्तूत होती हैं. ट्रेडिशनल योगासना कॉंपिटिशन में दो कंपल्सरी आसन और पाच आप्शनल आसन आपको प्रस्तूत करने रहते हैं. हर आसन की एक अलग डिफिकल्टी लेवल रती हैं, और जितनी डिफिकल्टी लेवल का आसन उतने ज्यादा मार्क्स. तो यहां पर आप देख सक करते हैं कि अरुन्या होते चित्व पतंग असन प्रस्तूत कर रहे हैं, जो की एक एक स्ट्रीम डिफिकल्ट लेवल का आसन है, लेकिन उन्होंने काफी अच्छे तरीकी से प्रस्तूत किया और इसके इनको पूरे मार्क्स मिलेगे, लेकिन इस पार्टिसेपेंट ने जो आ मार्क मिलेंगे, लेकिन अगर उसे प्रापर्ली परफॉर्म नहीं कर पाएं, तो आपके मार्क्स कट हो सकते हैं, और इसके विपरित अगर आपने आसान आसन किया और काफी अच्छे से परफॉर्म किया, तो भी आपको एवरेज मार्क्स ही मिलेंगे, तो दोस्तों से पहले उसकी रूप रेका, उसके कंपलसरी आसन, उसके ऑप्शनल आसन और डिफिकल्टी लेवल्स प्रस्तूत की जाती है, अगर आप योगासना कॉम्पेटिशन में पार्टिसिपेट करने वाले हो, तो कुरुपया करके पहले कॉम्पेटिशन के नियम और आसनों के ब सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, हसते रहिए, मुश्कुराते रहिए, और खेलते रहिए, खेलो इंडिया, खेलो, सब्सक्राइब दी चैनल नाओ,